दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका एक बार हमारे YouTube channel modular woodworking and fabrication में। फ्रेंड्स, आज का जो हमारा video है वो है वुड ग्रेन्स बनाने के बारे में, यानी कि lakdi ka resha बनाने के बारे में paint से। Paint या पॉलिश किसी भी चीज़ से जो lakdi ka resha बनाया जाता है, जैसे कि मान लो किसी लकड़ी में रेशा नहीं है, या जैसे कि आप ये सामने देख रहे हैं ये मेटल की एक स्टेयर है, स्टेयर कैसे सीढ़ी हमने बनाई है और इसमें हम paint करने वाले हैं पाइन वुड के कलर का, यानी कि चीड़ की जो लकड़ी होती है उसके कलर का। इसकी जो एंगल्स वगैरह हैं और जो इसमें पाइप वगैरह लगे हैं, लोहा लगा है, इसमें पूरे में हम paint करेंगे और उसमें वुड ग्रेन्स बनाएंगे चीड़ की लकड़ी के कलर के, क्योंकि इसमें जो स्टेयर केस हमने बनाई है इसका जो फ्लोर बनेंगे, पैर रखने वाले जो स्टेप्स बनेंगे वो उसमें सारे में वुडन पैनल लगेंगे पाइन वुड की लकड़ी के फ्रेंड्स। और ये ऊपर रेलिंग भी है, इसमें भी सेम हम वुड ग्रेन्स बनाएंगे, वो भी पाइन वुड की कलर के फ्रेंड्स। ये सारा कुछ आप देख लीजिए एक बार। इसमें हमने रेड ऑक्साइड जो प्राइमर है हमने वो कर दिया है पूरा अच्छे से, और पहले हम इसमें paint करेंगे, ग्रेन्स बनाएंगे और उसके बाद फिर इसमें लकड़ी लगाएंगे सीढ़ी में। ये ऊपर की हमारी रेलिंग हो गई, ये भी लोहे की है, और जो ये सीढ़ी है ये भी लोहे की है, यानी कि जो मेटल है, आयरन है, इसमें हम लकड़ी वाला paint करेंगे, ग्रेन्स बनाएंगे बिल्कुल लकड़ी के जैसे। और इसमें जो आप देख रहे हैं स्टेप्स, इसमें लकड़ी के पैनल आने हैं, यानी कि पाइन वुड के पैनल हम इसमें लगाने वाले हैं। और बाकी मैं इसकी रेलिंग वगैरह में जो रेलिंग है इसकी, इसमें हैंडल लगेंगे लकड़ी के, जो पूरी ऊपर तक आप एक पत्ती देख रहे हैं लोहे की, इसके ऊपर लकड़ी आएगी पूरी, जो हत्ता लगेगा। लेकिन उससे पहले हम इसमें paint करेंगे पूरा लोहे में अच्छे से। तो चलिए paint करने का मैं प्रोसेस आपको बताता हूँ कि आपने पाइन वुड का कलर बनाना कैसे है। पहले उसका बेस बनाया जाता है, जो बेस paint होता है, क्योंकि कोई भी वुड ग्रेन्स बनाने के लिए सबसे पहले उसका बेस का सही होना ज़रूरी है फ्रेंड्स। अगर बेस paint आपने अच्छे से बना लिया एक बार, तो फिर आप paint अच्छे से बना पाएंगे फ्रेंड्स। तो उसके लिए हमारे पास कुछ पेंट्स के डब्बे रखे हुए हैं, इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये इंडिगो कंपनी का paint है और इंडिगो की जो क्वालिटी है मुझे सबसे अच्छी क्वालिटी लगती है paint की। इनका जो एनामेल paint आता है ना, ये पीयू सुपर ग्लोस paint आता है इनका एनामेल में, बहुत अच्छी क्वालिटी का paint ये देते हैं। ये प्लेटिनम सीरीज़ का है और ये क्लियर वाइट, जो वाइट होता है हमारा, डज वाइट बोलते हैं उसको, ये वाइट paint है हमारा। उसके बाद में मेरे पास ये वर्जर का गोल्डन ब्राउन मुझे मिल नहीं पाया इंडिगो का, मैं बहुत ढूंढा उधर शॉप में तो मेरे हाथ नहीं लग पाया, तो मैं इसी को उठा के ले आया। इसकी थोड़ी ज़रूरत पड़ेगी हमें। बाकी ये गोल्डन येलो है, ये भी इंडिगो का है, तो इसकी भी क्वालिटी बहुत अच्छी है। इंडिगो के जो paint होते हैं मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि मैं ज़्यादातर इन्हीं को यूज़ करता हूँ।
और इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, एकदम अच्छी क्वालिटी का ये paint दे रहे हैं। और इनका जो मेटल प्राइमर है वो भी बहुत अच्छा आता है, उसका video मैंने अपने चैनल में अपलोड किया हुआ है, आप जाकर देख सकते हैं। तो इसका जो बेस paint है पाइन वुड का बेस कलर बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे इसमें वाइट paint फ्रेंड्स। ये इंडिगो कंपनी का हमारे पास वाइट paint है, वाइट एनामेल इसको कह सकते हैं। तो सबसे पहले वाइट paint, तो लगभग मुझे आधा लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा paint बनाना है। ये मेरे पास पौना लीटर लगभग वाइट paint का डब्बा बचा हुआ था, तो मैं अभी इसमें जो है आधा लीटर paint बनाऊंगा, हाफ लीटर। हाफ लीटर में हमारा काम हो जाएगा फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हमने इसमें वाइट paint मैंने इसमें डाल दिया है, खाली डब्बा हमने लिया था, ये अच्छे से साफ़ कर लेना डब्बे को। और उसके बाद इसमें मिक्स करेंगे हम ये गोल्डन येलो, ये भी इंडिगो कंपनी का जो paint है हमारा गोल्डन येलो फ्रेंड्स। और मैं आपको बता दूं कि आप ये video modular woodworking and febrication पर देख रहे हैं फ्रेंड्स। और इसी प्रकार की जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली video को नोटिफिकेशन मिलती रहे फ्रेंड्स। और हम अच्छी अच्छी जानकारियाँ आपको देते रहते हैं। हमारा जो काम है interior woodworking, fabrication, furnishing, total interior work हम लोग करते हैं। और पॉलिश एंड paint के वीडियोस भी मैं हमेशा अपने चैनल पर लाता रहता हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे, आपको जानकारियाँ मिलती रहेंगी फ्रेंड्स। अगर आप ये video उत्तराखंड से देख रहे हैं तो आप हमसे किसी प्रकार का जो वर्क है वो करवा सकते हैं इंटीरियर में, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स। कॉन्टैक्ट डिटेल हमने डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो चलिए बात करते हैं अपना paint के बारे में। तो इसमें मैंने गोल्डन येलो हल्का सा मिलाया है और हम बार बार इसको चेक करके देखेंगे, अच्छे से हिलाएंगे, अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। गोल्डन येलो paint जो हमारा येलो था इंडिगो का, वो मैंने वाइट में थोड़ी सी मात्रा में इसमें ऐड कर दिया है फ्रेंड्स। अभी आप देख रहे हैं कि इसका जो बेस है वो बन रहा है अभी धीरे धीरे, और अभी ये मुझे पूरा अच्छे से बनानी है और जो बेस होगा वो बहुत अच्छे तरीके से हमने इसका बनाना है। बार बार हमने लकड़ी भी हमारे पास पाइन वुड की इसमें रखी हुई है, जो पैनल है उस पर हम लगा के देखेंगे कि उससे ये मैच कर रहा है या नहीं कर रहा फ्रेंड्स। तो इसमें अभी थोड़ा सा येलो मैं और ऐड कर देता हूँ फ्रेंड्स, ताकि ये कलर अच्छे से तैयार हो जाए फ्रेंड्स। क्योंकि बेस paint का क्या होता है ना, सबसे जो मेन होता है हमारा वुड ग्रेन्स बनाने के लिए कि हम कौन सी lakdi ka resha बनाना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले हमें उस लकड़ी का बेस तैयार करना होता है, बेस paint तैयार करना होता है। तो हम पाइन वुड का जो रेशा है, ग्रेन्स है पाइन वुड के, वो हम बनाएंगे लोहे में। तो सबसे पहले हम पाइन वुड के कलर का, जो पाइन वुड में वाइटनेस होती है बहुत ज़्यादा, जो पाइन चीड़ की लकड़ी होती है, जो लोग काम करते हैं वो अच्छे से जानते हैं कि चीड़ की लकड़ी में वाइटनेस ज़्यादा होती है फ्रेंड्स, ठीक है। और उसमें गोल्डन ब्राउन कलर के रेशे होते हैं, यानी कि बारीक मोटे सभी प्रकार के रेशे होते हैं। और आपको पता होगा कि चीड़, देवदार, सुराई जैसी लकड़ियाँ सभी लगभग एक दूसरे से मिलती जुलती होती हैं, ज़्यादा कुछ इनमें फ़र्क होता नहीं है फ्रेंड्स। तो ये हमारा बेस तैयार हो रहा है। अभी मैं बेस तैयार करने के बाद आपको दिखाता हूँ, ये बेस हमारा लगभग तैयार हो चुका है फ्रेंड्स।
और अब हम इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे गोल्डन ब्राउन फ्रेंड्स, ताकि ये पूरा कलर हमारा पाइन वुड का बेस जैसा हो जाए फ्रेंड्स। तो थोड़ा सा हम इसमें अभी गोल्डन ब्राउन paint ऐड करते हैं। मैं डब्बा खोल लेता हूँ अच्छे से। वीडियो फ्रेंड्स थोड़ा सा लंबा हो सकता है, आपको आ, पूरा अगर देखेंगे आप तो आपको जानकारी अच्छे से मिल जाएगी फ्रेंड्स कि हमने कैसे किस प्रकार से इसको बनाया है। तो चलिए हम इसमें अभी थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन जो paint है वो ऐड करते हैं। अगर आप paint बना रहे हैं फ्रेंड्स तो देखिए, या तो आप मशीन से paint को बनवा के ले आ सकते हैं, जहाँ जो paint की शॉप होती है, जो उनके पास कंप्यूटर मशीन होती है paint बनाने वाली, आप उससे शेड कार्ड देख के मशीन से बनवा सकते हैं paint फ्रेंड्स, ठीक है। या फिर आप जो है अगर अपने हाथ से paint बना रहे हैं, ठीक है, कोई भी प्रकार का paint आप बना रहे हैं, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि आपको उसमें एक साथ बहुत ज़्यादा कलर नहीं डालना है। देखिए, अगर ज़्यादा कलर आपने डाल दिया किसी भी paint में, बेस paint में, तो वो आपका paint ख़राब हो जाएगा। हल्का हल्का करके, थोड़ा थोड़ा करके अगर आप paint उसमें ऐड करते जाएंगे ना, तो आपको पता लगता रहेगा कि आपको कितना paint और ऐड करना है फ्रेंड्स। अगर कम रहेगा तो आप और ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा हो गया तो बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है फ्रेंड्स। तो मुझे लगता है कि जो हमारा बेस paint है वो शायद बिल्कुल पाइन वुड की तरह तैयार हो चुका है फ्रेंड्स, क्योंकि वाइटनेस पाइन वुड में ज़्यादा होती है, ठीक है। तो देखिए, सेम कलर तो बनाने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है, मैं ये नहीं कहता। कंप्यूटराइज जो मशीन है paint बनाने वाली, उसका काम अलग है, हाथ से paint बनाने का काम अलग है, लेकिन जो एक्सपीरियंस्ड बंदे होते हैं वो हाथ से भी अच्छा सा paint बना लेते हैं। और मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हूँ, पर मुझे लगभग 20 साल का समय ये काम करते हुए हो चुका है। तो अभी ये जब paint तैयार हो जाएगा और जब मैं आपको करके दिखाऊंगा तो वो आप तय करेंगे, ठीक है, वो जनता तय करती है कि मैं मुझे कितना एक्सपीरियंस है और मैं कितना अच्छा काम कर सकता हूँ फ्रेंड्स। अगर आप लोग मेरी तारीफ़ करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। मैं अपने मुंह से अपनी तारीफ़ नहीं करना चाहता फ्रेंड्स। तो इसको अच्छे से चला लेते हैं हम ब्रश के ज़रिए, ठीक है। अभी हम ब्रश से अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और ताकि ये बेस हमारा बहुत अच्छे से रेडी हो जाए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, हुआ ये था कि जब मैं paint बना रहा था आपके सामने, जो बेस मैंने बनाया है, तो उस समय रात हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा समय हमें हो गया था। तो मतलब रात तो नहीं हुई थी, लेकिन समय काफ़ी ज़्यादा हो गया था, तो मैं उसलिए वीडियो शूट नहीं कर पाया था paint करते हुए। देखिए, ये मैंने ग्रेन्स इसमें बना दिए हैं जो कि पाइन वुड के ग्रेन्स हैं फ्रेंड्स। ये आपको देख सकते हैं कि ये आपको पाइन वुड की तरह बिल्कुल दिख रहे हैं या नहीं लग रहे हैं फ्रेंड्स। ये आप कमेंट करके ज़रूर बताएं मुझे कि आपको ये paint कैसा लग रहा है। और अभी मैं आपको बताता हूँ तरीका ग्रेन्स बनाने का कि आप wood grains कैसे बना सकते हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार की लकड़ी के हों। आप मेटल पे बना सकते हैं, ये वॉल पे बना सकते हैं आप। जो वॉल में अगर कोई कस्टमर की रिक्वायरमेंट होती है, क्लाइंट की रिक्वायरमेंट होती है कि हमें वॉल में ग्रेन्स बनवाने हैं, वुड wooden grains बनवाने हैं, तो आप वॉल में भी बना सकते हैं सेम इसी प्रकार से।
देखिए, सबसे पहले हमें ग्रेन्स बनाने के लिए जो हमें ब्रश में paint लेना है और जॉब पीस के ऊपर जो भी हमारा जॉब पीस है, चाहे वो वॉल है, मेटल है या वुड है, उसके ऊपर हमें अप्लाई करना है, जैसे कि मैं कर रहा हूँ फ्रेंड्स। आप बिल्कुल ध्यान से देखते रहिएगा। कल मैं paint करके चला गया था जल्दी, तो इसलिए मैंने वीडियो नहीं शूट किया था। अभी मैं आपको बता रहा हूँ इसका बनाने का तरीका। और हैंड टू हैंड जैसे ही हमने ब्रश से अपना paint, बेस paint अप्लाई किया, उसके बाद जो ग्रेन्स होता है, ठीक है, ये गोल्डन ब्राउन ग्रेन्स होता है उसका, लगभग टीक वुड का, उसका पाइन वुड का, तो ये हमने गोल्डन ब्राउन paint ले लेना है, ठीक है, और कलम ले लेनी है। आप चाहें तो आप कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं, पर मुझे कपड़े से ज़्यादा मज़ा नहीं आता है। मैं ब्रश अभी जो है यूज़ कर रहा हूँ। एनामेल में जो है ना हाथ बहुत ज़्यादा चिपक जाते हैं, तो इसलिए मैं कपड़ा इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ फ्रेंड्स। और मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि ये ग्रेन्स कैसे बनते हैं फ्रेंड्स, जो हमारे पाइन वुड के ग्रेन्स होते हैं फ्रेंड्स। बहुत अच्छे से बना सकते हैं आप, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली ग्रेन्स बनाने के लिए। ये देखिए आप फ्रेंड्स, आपको दिख रहे होंगे कि ये ग्रेन्स तैयार हो रहे हैं और बहुत आसानी से तैयार हो जाते हैं, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं होती। आपको बस बेस paint और ग्रेन paint का जो आप शेड ग्रेन्स में दे रहे हैं, जो रेशे आप जिसके जिस प्रकार के बना रहे हैं, उसका ध्यान रखना होता है बस आपको, ठीक है। और टेढ़ा मेढ़ा आप ब्रश चलाएंगे, आपके ग्रेन्स बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। और जितना आप ब्रश को घुमाते जाएंगे, जैसा आपको ग्रेन्स चाहिए, ठीक है, आप ब्रश घुमाते जाइए, आप बेस paint को दोबारा भी इसके ग्रेन्स के ऊपर कर करके और अच्छा ग्रेन्स अपना निकाल सकते हैं, ठीक है, जो रेशा है वो अच्छे से निकाल सकते हैं फ्रेंड्स। और पाइन वुड का क्या होता है कि इसका जो ग्रेन होता है वो लकड़ी में ज़्यादातर मर्ज होता है, फैला हुआ और बहुत हल्का ग्रेन होता है, कहीं कहीं ज़्यादा बारीक और गहरा कलर होता है पाइन वुड में, ठीक है। तो उसी के हिसाब से हम लोग अभी बना रहे हैं फ्रेंड्स। तो ये आप देखते रहिए कि ये जो मैं वुडन ग्रेन्स बना रहा हूँ ये आपको कैसे लगेंगे। अभी मैं अभी दिखाऊंगा आपको पूरा, जैसा कि आप रेलिंग में देख ही रहे हैं कि मैं कल बना के गया हूँ ग्रेन्स। और ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छा ग्रेन जो है तैयार हुआ है। ये जो मैं ऊपरी सतह पे आपको बना के दिखा रहा हूँ, इसमें paint हमें करना नहीं था, लेकिन मैं सिर्फ आपको बनाने के लिए दिखा रहा हूँ कि आप कैसे बना सकते हैं, क्योंकि इसके ऊपर जो है मेटल के वो लकड़ी लगनी है। ये ऊपर का हिस्सा है रेलिंग के। ये आप जो पाइप खुला देख रहे हैं ना, इसके पूरे के ऊपर एक लकड़ी आनी है, लगभग तीन इंच चौड़ी और एक इंच मोटी। तो इसलिए पर मैं क्या आपको दिखाना ज़रूरी है, आपको बताना भी ज़रूरी है, क्योंकि ये video है हमारा उसी के टॉपिक पर है ग्रेन्स बनाने के। तो मैं बना तो चुका हूँ, लेकिन मैं वही आपको दिखाना चाह रहा हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे सभी जो पूरा मेटल था हमारा, उसमें पूरा paint होकर रेडी हो चुका है और हमने इसमें पाइन वुड के जो पैनल हैं वो भी लगाने स्टार्ट कर दिए हैं फ्रेंड्स। ये हमारा पाइन वुड का पैनल इसमें आप लगाए स्टेप में देख सकते हैं, और जो इसके नीचे वाला जो पूरा हमारा मेन पोल है उसमें हमने paint किया हुआ है, ग्रेन्स बनाए हुए हैं पाइन वुड के कलर के। अब आप देख सकते हैं कि आपको सेम लग रहा है या कैसा लग रहा है, आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ फ्रेंड्स। मुझे तो ये बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन जो paint है ना उसका कलर आपको पाइन वुड के जो पैनल है उससे थोड़ा सा डार्क लग रहा होगा। इसके देखिए दो रीजन है फ्रेंड्स। एक तो जो ये फार्म हाउस है ना, ये फार्म हाउस है जिसमें हम लोग काम कर रहे हैं, इंटीरियर कर रहे हैं अभी जिसका, तो इसमें एक तो जो लाइट्स लगी हुई है ना, एलईडी लाइट्स, वो सारी येलो लगी हुई है, पीली लाइट्स लगी हुई है, ठीक है। तो पीली रोशनी पड़ रही है तो उसकी वजह से एक तो आपको ये थोड़ा डार्क कर दे रही है इसको paint को, ठीक है। दूसरी बात, इसमें शाइनिंग है, ग्लो है, तो इसलिए आपको डार्क लग रहा है। अभी जो हमारा पाइन वुड का पैनल है ना, वो कोरा है, ठीक है, सूखा पैनल है एकदम। तो अभी इसके ऊपर क्या है कि अभी हम ग्लोस इस्तेमाल करेंगे ना, जो टर्च वुड होता है वो हम इसके ऊपर यूज़ करेंगे, इसके ऊपर लगाएंगे जो पाइन वुड का पैनल हमारा, तो आपको बिल्कुल सेम लगेगा कलर। और आप रेलिंग के जो पाइप्स हैं वो भी देख सकते हैं, ठीक है, कि ये आपको कैसे लग रहे हैं फ्रेंड्स। और बहुत अच्छे से हमने इसमें ग्रेन्स बनाए हैं, ठीक है, आपको बहुत अच्छे लगेंगे फ्रेंड्स। और आप इसी प्रकार से मेटल के ऊपर, वॉल के ऊपर, lakdi के ऊपर कैसे भी आप ग्रेन्स आसानी से बना सकते हैं, प्लाई के ऊपर बना सकते हैं, ठीक है। प्लाई में ज़्यादा कुछ नहीं करना होता। देखिए मेटल का जो सरफेस होता है ना वो थोड़ा स्मूथ होता है, प्लाई में रेशे रेशे होते हैं, ठीक है। तो आपको रेशे भरने के लिए ना उस पर आपको वुड फिलर का इस्तेमाल कर सकते हैं आप प्लाई के ऊपर, ठीक है। आप वुड फिलर का एक एक कोट लगा के और उसके ऊपर फिर बेस paint मार के उसमें फिगर बना सकते हैं, ठीक है, जो ग्रेन्स हमारे वो बना सकते हैं, ठीक है। या फिर आप हाथ से पुट्टी बना के वो जो अपना फिलिंग पाउडर होता है, चौक पाउडर, येलो पाउडर, ये सब मिक्स करके फिलिंग बना के हाथ से वो एक कोट प्लाई में कर सकते हैं और उसके बाद फिर उसके ऊपर से बेस paint में गेन बना सकते हैं फ्रेंड्स। ये मेन पोल देखिए आप, हमारा बिल्कुल lakdi का दिख रहा है हमें। और अभी हमारी जो स्टेयर केसेस में काफ़ी सारा काम बाकी है और पूरा काम करने के बाद मैं इसका एक और video अपने चैनल पर अपलोड करूंगा, आप इसको अच्छे से देख सकते हैं फ्रेंड्स। और तब तक के लिए जय हिंद।